बड़ी खबर आई UAE की राजधानी अबु धाबी से। वहाँ दो जगहों पर ड्रोन से हमला करने का शक जताया गया। पहला हमला अबु धाबी के एक इंडस्ट्रियल एरिया में हुआ, जिससे तेल के तीन टैंकरों में विस्फोट हो गया। इस हमले में दो भारतीयों समेत कुल तीन लोगों की मौत हो गई। UAE में भारतीय मिशन मार भारतीय मिशन मरने वाले दोनों भारतीयों की जानकारी जुटाने की कोशिश में लगा है। वहीं जो तीसरा शख्स धमाकों में मारा गया वो पाकिस्तानी है। हमले में छह लोग जख्मी भी हुए। वहीं जो दूसरा हमला हुआ वो इंडस्ट्रियल एरिया से कुछ दूरी पर Abu Dhabi international airport पर किया गया। वहाँ एयरपोर्ट में एक जगह पर आग लग गई। अबु धाबी की पुलिस ने बताया कि इंडस्ट्रियल एरिया और एयरपोर्ट पर धमाकों और आग लगने से पहले वहाँ पर उड़ती हुई चीजें आकर गिरी थी। इन उड़ती हुई चीजों से मतलब ड्रोन से निकाला जा रहा है। वहीं यमन के हूथी विद्रोहियों ने तो सीधे तौर पर इस हमले की जिम्मेदारी भी ली। आनंद तिवारी हमारे साथ जुड़ रहे हैं। आनंद, और क्या पता चल रहा है इस पर?
और जी किशोर, अबु धाबी के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर ड्रोन के जरिए दो अलग अलग जगह पर हमलों को अंजाम दिया गया है और इसमें दो भारतीय और एक पाकिस्तानी शख्स की मौत हो गई है, जबकि छह लोग बुरी तरह घायल हो गए हैं।
यार कभी।
इस पूरे हमले की जो जिम्मेदारी है वो यमन के जो हूती विद्रोही हैं उन्होंने ली है। अबु धाबी पुलिस का कहना है कि जो तेल टैंकर थे उनके वाहनों को निशाना बनाया गया है। जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट की जो कंस्ट्रक्शन साइट है वहां पर इस हमले को अंजाम दिया गया है। लेकिन सबसे गौर करने वाली बात यह है कि यह हमला उस वक्त हुआ है जब दक्षिण कोरिया के राष्ट्रपति UAE के दौरे पर हैं। फिलहाल एजेंसियां इस पूरे मामले की जांच कर रही हैं।